सर एक छोटा सा व्यू आईटी पर भी क्योंकि तीन दिगजों के नंबर्स आ रहे हैं और आईटी का सहरा भी रहे बाजार को बाईबैक भी आएगा टीसेएस का टीसी एस के लिए तो रिजल से ज्यादा बाईबैक है रिजल अच्छे आए और बाईबैक ठीक ठाक है तो भी बढ़ी आ है रिजल खराब आए और बाईबैक का सपोर्ट है तो ज्यादा गिरेगा नहीं हालां कि सारे IT स्टॉक्स प्रैस टू पर्फेक्शन यानि हैं कि सब क पिछली कौर्टर के रिजल्स के बाद अगर आपको याद हो तो सारी आई-टी कमणिये ने दमदार नतीजे पेश के थे और दमदार नतीजे के बाद तुरंट प्रॉफिट बुकिंग आती वी दीखी थे और उसके बाद एक अच्छे करेक्शन के बाद स्टोक वापस है और उस लियाद से थोड़े वोलेटायल आज और कल में रह सकते हैं आपको अगर रिजल्स के लियाद से ट्रेड करना है तो अपनी पोजिशन को हेज रखना ज़रू है और अगर रिजल्स के पहले अच्छा मुनाफ़ा होता है पार्शली बुक करें पचास परसंट परस स्टोक भाग जाए यू नेवर नो तो रिजल्स को ट्रेड करना थोड़ा सा ट्रिकी है फंडामेंटली कहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है न टी-स में है और नहीं इनफोसिस में भी प्रो छोड़ दीजे एक बार इन दोनों स्टोक में मुझे लगता है बहुत ही करके दिखाया है दोनों ही स्टोक जो निफ्टी में सबसे नजर आते हैं एक्सिल टेक और यू पिल दोनों ही बढ़िया एक्षिन में आते हो दिखता है तो मुझे लगता है एक्सिल टेक अभी यहां से अपसाइड दिखा सकता है थोड़ी इसमें कोई डाउट नहीं जी आपसलूटरी सर एक्सिल टेक पर भी रखेंगे नजर 14 तारिक हो एक्सिल टेक के भी नतीजे आने वाले हैं तो आईटी एर्निंग्स आज शुरू हो रही है तीनों तीन दिगज कंपनीज के साथ